Hello guys and welcome to Kore Tech और आज हम बात करने वाले हैं O I S and E I S के बारे में। ना मोबाइल कैमरास के अंदर आपने ज़रूर सुना होगा टर्म्स प्रमोट करते हैं ois है, इसमें eis है, तो क्या होता है एक्चुअल में ये ois और eis, बताऊंगा मैं आज अच्छे से इस वीडियो के अंदर। मगर उससे पहले अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कीजिए, नहीं पसंद आएगी तो डिसलाइक कीजिए, और मेरा कमेंट बॉक्स आप लोगों के सजेशन और डाउट के लिए हमेशा ओपन है ही। तो चलिए अब बात करते हैं OIS and EIS के बारे में। तो OIS यानी कि optical image stabilization and EIS यानी कि electronically image stabilization. ना अगर आपको पता है gimbal क्या होता है तो ये होता है, नहीं पता इनकेस आपको, तो gimbal के अंदर क्या होता है, जब आप कभी भी कोई भी चीज़ उसके ऊपर फिट करते हैं लाइक camera या मोबाइल फ़ोन, तो चाहे आप कैसे चलें और कितना भी टेढ़ा मेढ़ा हो, आपका camera और आपका मोबाइल फ़ोन हमेशा एक फिक्स्ड पोजीशन पे रहता है। ना ऐसा इसलिए हो पाता है क्योंकि उसका सेंटर ऑफ मास बैलेंस किया जाता है, और जब आप एक तरफ डायरेक्शन में मूव करते हैं आपका मोबाइल ऑटोमेटिकली दूसरी डायरेक्शन में मूव हो जाता है और वो एक फिक्स्ड पोजीशन जो है अपनी मेंटेन कर पाता है। ना OIS यही होता है, आपके mobile camera सेंसर जो है उसके आसपास एक gimbal काइंड ऑफ स्ट्रक्चर दिया जाता है, जिसकी वजह से जब आप अपना मोबाइल हिलाते हैं आपका सेंसर भी मूव करता है। अगर आप मोबाइल को आगे ले जाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपका सेंसर पीछे हो जाएगा और वो सेम पोजीशन पे रहने की कोशिश करेगा। On the other hand EIS भी OIS ही होता है एक तरीके से, पर यहाँ पे हम कोई फिजिकल हार्डवेयर का यूज़ नहीं लेते हैं, इंस्टेड हम एक इलेक्ट्रॉनिकली यानी कि एक सॉफ्टवेयर एल्गोरिथम के थ्रू ये चीज़ अचीव करने की कोशिश करते हैं। नाउ कैसे होता है ये, फॉर एग्जांपल ये हमारा बड़ा बॉक्स है, इसके अंदर एक छोटा बॉक्स हम इमेजिन कर लेते हैं। तो ये बड़ा बॉक्स एक्चुअल इमेज है जो हमारा camera कैप्चर कर सकता है, और ये छोटा बॉक्स वो इमेज है जो हमें दिखाई देती है। नाउ जब कभी भी आप अपने camera को ऊपर मूव करेंगे तो नीचे हमारे पास मार्जिन है जो कि ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव हो जाएगा। नाउ नीचे करेंगे तो ऑपोजिट डायरेक्शन में दूसरे एंड से मूव हो जाएगा। तो इसी तरीके से एक तरीके से एक फिक्स्ड रेशियो मेंटेन रहता है हमेशा। Now EIS OIS दोनों के अंदर अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल में एकदम ऐसे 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 हिला देंगे फ़ोन को तो वो नहीं झेल पाएगा उसे, because एक लिमिट होती है, एक लिमिट तक हल्का थोड़ा बहुत हिलना वो मेंटेन कर लेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा स्केल पे अगर आप हिलाएंगे तो वो उसे मेंटेन और बैलेंस नहीं कर पाएगा। साथ साथ OIS और EIS में से ऑब्वियसली OIS better है बिकॉज वो एक हार्डवेयर इंप्लीमेंटेशन है।
EIS एक एल्गोरिथम के थ्रू होता है, यहाँ पे कोई हार्डवेयर इंक्लूड नहीं होता, तो ये डिपेंड करता है कंपनी पे जिसका फ़ोन आप यूज़ कर रहे हैं कि उस कंपनी कितनी अच्छी है और उसने कितनी अच्छे से आपको ये एल्गोरिथम बना के दी है। जैसे कि एप्पल फ़ोन्स में अगर आप देखें तो उसमें अगर OIS नहीं है तो भी उनका EIS इतना अच्छा है जो कि दूसरी Xiaomi और Realme जैसे ब्रांड से बेटर परफॉर्म कर सकते हैं। तो यही सब था OIS and EIS के बारे में जानने के लिए। और हाँ, uis, uis max, ये ऐसी टर्मिनोलॉजीज भी आप देखेंगे जो कि Realme use करता है। तो uis basically ultra image stabilization and ultra image stabilization max, तो बेसिकली ये OIS and EIS ही है। वो अपने मोबाइल फ़ोन्स के लिए डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज, एक तरीके से प्रमोशन का मेथड है इनका, डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज यूज़ करते हैं अपने आप को दिखाने के लिए कि हमारा तो बहुत अच्छा है, बट एक्चुअल में अंदर का मैकेनिज्म सब सेम ही होता है। तो यही सब था जानने के लिए OIS and EIS के अंदर, और आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं मैं बहुत जल्द आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।